मत्ती रचित सुसमचार तेईसमा अध्याय तबीशु ने भीड से और अपने चेलों से कहा शास्त्री और फरीसी मूसा की गद्धी पर बैठे हैं इसलिए वे तुम से जो कुछ कहें वे करना और मानना परंतु उनके से काम मत करना क्योंकि वे कहते तो हैं पर करते नहीं वे एक ऐसे भारी बोच को जिनको उठाना कठिन हैं बांध कर उन्हें मनुष्यों के कंधों पर रखते हैं परंतु आप उन्हें अपनी उंगली से भी सरकाना नहीं चायते वे अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते हैं वे अपने तावीजों को चोले करते और अपने वस्तरों की कोरें बढ़ाते हैं जेवनारों में मुख्य मुख्य जगहें और सभा में मुख्य मुख्य आसन और बाजारों में नमस्कार और मनुष्य में रभी कहलाना उन्हें भाता है परंतु तुम रब्बी न कहलाना क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो और प्रत्वी पर किसी को अपना पिता न कहना क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है जो स्वर्ग में है और स्वामी भी न कहलाना क्योंकि तुम्हारा एक ही स्वामी है अर्थात मसी जो तुम्में बड़ा हो, वे तुम्हारा सेवत बने। जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा, वे छोटा किया جाएगा। और जो कोई अपने आपको छोटा बनाएगा, वे बड़ा किया जाएगा। हे कप्टी शास्त्रियों और फरीसियों, तुम पर हाए, तुम मनुश्यों के विरोध में स्वर के राज का द्वार बंद करते हो, ना तो आप ही उसमें प्रवेश करते हो, और ना उसमें प्रवेश करने वालों को प्रवेश करने देते हो, हे कप्टी शास्त्रियों और फरी अपना नारकी बना देते हो। हे अंधे अगवो, तुम पर हाए। जो कहते हो कि यदि कोई मंदिर की शपत खाए तो कुछ नहीं, परंतु यदि कोई मंदिर के सोने की सौगंद खाए, तो उससे बंध जाएगा। हे मूर्खो और अंधो, कौन बड़ा है, सोना या वह मंदि जिससे सोना पवित्र होता है। फिर कहते हो कि यदि कोई वेदी की शपत खाए, तो कुछ नहीं, परंतु जो भेट उस पर है, यदि कोई उसकी शपत खाए, तो बंध जाएगा। हे अंधो, कौन बड़ा है, भेट या वेदी, जिसससे भेट पवित्र होता है। इसलिए जो बेदी की शपत खाता है, वे उसकी और जो कुछ उस पर है, उसकी भी शपत खाता है। और जो मंदिर की शपत खाता है, वे उसकी और उसमें रहने वाले की भी शपत खाता है। और जो स्वर्ग की शपत खाता है, वे परमेश्वर के सिहासन की और उस पर बैठने वाले की भी शपत खाता है। को निगल जाते हो। उपर से तो सुन्दर दिखाई देती हैं, परंतु भीतर मुर्दों की हड्डियों और सब्रकार की मलिंता से भरी है। इसी रीती से तुम भी उपर से मनुष्यों को धर्मी दिखाई देते हो, परंतु भीतर कपट और अधर्म से भरे हुए हो। हे कपटी शास्त्रियों और फरीसियों, तुम पर हाए। तुम भविश्दवत्ताओं की कब्रें सवारते और धर्मियों की कब्रे बनाते हो। और कहते हो कि यदि हम अपने बाप दादों के दिनों में होते, तो भविश्दवत्ताओं की हत्या में उनके साजी ना होते। हे सापो, हे करेतों के बच्चो, तुम नरक के दंड से क्यो कर बचोगे। इसलिए देखो, मैं तुम्हारे पास भविश्वक्ताओं और बुधिमानों और शास्क्रियों को भेजता हूँ, और तुम उनमें से कितनों को मार डालोगे और क्रूस पर चढ़ाओगे, और कितनों को अपनी सभाओं में कोडे मारोगे और एक नगर से दूसरे नगर में ख़देरते फिरोगे, जिससे धर्मी हाबिल से लेकर बिरिक्या के पुत्र जकरिया तक, जिसे तुमने मंदिर और बेदी के बीच में मार डाला था, जितने धर्मियों का लोहु प्रत्विय पर बहाय गया है, वे सब तुम्हारे सिर पर पड़ेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, ये सब बातें इस समय के लोगों पर आ पड़ेंगी। तुमने न चाहा, देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजाल छोड़ा जाता है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, कि अब से जब तक तुम न कहोगे, कि धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे।